उपमा भन्ज विरस्य तस्यापी चार्थ गोरबं कल्लोले पदलालेत्यम संती चिन्ता मनियत्रयम। एही उक्तिरु जोना पड़े जे रिती जुगरे बा रिती साहित्यरे उपेंदर भन्ज केते स्रेष्ठ कभी थिले। केबलो रिती जुगरे काहिकी समगरो ओडिया साहित्यरे सेहुचंती जोने स्रेष्ठ तथा चिरो काली नो महान स्वष्ठा। सेहुचंती जथार थरे ओडिया साहित्यरो कभी समराट। केबलो जे तांको पांडित्यो एबंग महान सहित्यो सुष्टी पाई से ओडिया सहित्यो रे जुने आगधाली र तथा स्रेष्ट स्थानर अधिकारी ताहा नुहें से ओडिसार घरे घरे पुरे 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 परीचित तथा जनप्रिय कभी मध्य अटन्ती तांक साहित्य सुरुष्ट्री गुडिको उडिस्थारे बेस जनप्रियता हासल करीछी तेनु करी उतकला मने गपबंधु दास्मध्य कही थिले गाये तुम्भगीत सभारे पंडित पथे पांथा हुरुष्ट मना गाये तुम्भगीत सभारे पंडित पथे पांथा हुरुष्ट मना बिले बोले चसा अंतह पुरे जोसा नुर्त्य रंगे बारांगना कभी सम्राड उपेंदर भंजंक स्रेश्ठता एबं जनप्रियता उपरेता किछी दोंदा नाही किछी संदेह नाही कभी सम्राड उपेंदर भंजंक स्रुष्टी संभार उपरे किन्तु मत भेद परिलख्षीत हुए थाई अनेक पंडित अनेक समालोचक तांक काभ्योक्रुती तथा ग्रंथ संख्या कुनेई भिन्न भिन्न मत देई थांती जे परिकी अनन्त पद्मनाभ पटनायकं का मत अनुसारे कभी सम्राड उपेंदर भंजंक सम्मदय ग्रंथ संख्या हुची तेस्तर ओडिया साहित्यर इतिहास ग्रण्थरे पंडित सुर्जनार्यनादास मत देःचंती जे कभी समराट को ग्रण्थ संख्या होची एक्चालिस ठीक सही भोली कभी समराटक उपेंदर भन्यंक ग्रंथ संख्या 34 बोली मत देईचंती अध्यापक गोवरी कुमार ब्रह्म्हा पंडित स्रिधर सत्पति सब्दमाला कलावति ओ त्रैलोक्य मोहिनी भन्यंक रचना बोली मत देईचंती ठीक सही भोली पदमावति परिनयो दमयंती बिलास नारद पुराण और सती स बिलास मध्य कभींक रचना बोली सुनी बाकु मिली थाई सत्य नारायन बुख्ष्टर दोरा प्रकासित अबना रशतरंग ग्रण्थरे समपादक डक्टर सुरेंदर नाथ पानिग्राही भन्यंक रप्रायो अस्ति ग्रण्थ थिवा कथा कही छन्ती एबं तांक मतरे तन मध्यरू 27 ग्रण्थ प्रकासित होई उची एही भली भाबरे कभी समराड उपेंदर भन्यंक ग्रण्थ संख्याको नही अनेक समालोचक अनेक पंडित भिन्न भिन्न मत देई थान्ती तेवे बिशय बस्तु दुरुष्टी रू कभी सम्राट उपेंदर भन्जां को ग्रंथ गुडिकु मुख्यत पांचो स्रेनीरे विभक्त करा जाए सेही स्रेनी गुडिका उपरे एबं क्यों ग्रंथ क्यों स्रेनीरे अंतरभुगत होई थाए सेशबु मुण लिक्षित आकारे कहुची भीडियो टिकु सेशबु परे जन्द देखांतु कभी सम्राट उपेंदर भन्जां को शुरुष्टी सम्भार को मुख्यत हो पांचो स्रेनीरे विभक्त करा जाए जथा पोरानिक काभ्यो, कालपनिक काभ्यो, आलंकारिक काभ्यो, गितिको बिता बा ख्युद्र गिति एबं अन्यान्यो पोरानिक काभ्यो गुडिको हेऊची, अबना रशतरंग, सुभद्रा परिनयो, राम लिला मृत, ब्रजलिला, कुन्ज विहार, कलाक उतुक, रासलिला, बैदेहिसबिलास, इत्यादी काल्कनिक काभ्यो गुडिको हेऊची, रशलेखा, हेममन्जरी, चित्रलेखा, सुभन्न रेखा, मनोरोमा, कामकला, भावबती, प्रेमलता, मुक्ताबती, प्रेमसुधानिधी, रशिको हराबली, कोटी ब्रम्हांड सुन्दरी, लाबन्यबती, चंद्रकला, त्रोयलोक्य महिनी, चंद्ररेखा, कलाबती, इच्छाबती, सुभाबती, रशमन्जरी इत्यादी। आलंकारिक काभ्य गुडिक हेवची, रशपन्चक, चित्रकाभ्य बंधोदय, छांद भुषण इत्यादी। गिती कभिता बाख्युद्र गिती गुडिक मध्यरे रहीची, छ पोई, न पोई, बार पोई, सोल पोई, पदी, गाहा, दोहा, चौपदी भुषण, चौपदी चंद्र, संगीत, इत्यादी। अन्यान्यो रचना बोली गुडिक मध्यरे रहीची, गिताभिधान, सडरुतु, पुरुषत्तमा महत्म्य, नारद पुराण, बजार बोली, छ ती सो रास, बिचित्र तरंगिनी, इत्यादी। तेवे एहा थिला कभी सम्राड उपेंदर भन्जां को सुष्टी सम्भार, एगुडिक मध्यरु, जेउं ग्रंथ गुडिक बर्तमान प्रकासितो आकार्रे मिलू ओछी, शेगुडिकर तालीकामु, डेस्क्रिप्सनरे लेखी देईची, आपनो डेस्क्रिप्सनरे जाई देखी परिवे, तेवे आजी रोब वीडियो रहती की ही, धन्यो बात, जोदि महा नाम मात्रुभासा चैनल सब्सक्राइब करी नहांती, सब्सक्राइब करी देऊंतू